Hi, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ पनीर। साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि हम लोग एक लीटर दूध से कितने ग्राम पनीर निकाल सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने बाल्टी में दूध ले लिया है। ये घर का ही दूध है। उसके बाद मैंने एक पतीले पे छन्नी लगा के ले लिया है। दूध को अच्छे तरीके से हम छान लेंगे ताकि इसमें जो भी ना बाल होते हैं गाय की, वो ना आ जाए। इसके बाद ना हम इसमें थोड़ा सा पानी लेंगे। पानी लेने वाला प्रोसेस इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि जो तली में दूध पकड़ लेता है वो इससे नहीं पकड़ेगा। तो मैंने बहुत थोड़ी मात्रा में ना थोड़ा सा पानी डाला है। उसके बाद हाई फ्लेम पे गैस पे ना दूध रख दिया है और ना सिर्फ एक उबाले लेंगे, ज़्यादा उबाले नहीं लेना है, सिर्फ एक उबाला। जैसे ही उबाला आ जाएगा तुरंत हम गैस को धीमा कर देंगे। और इसके बाद ना मुझे फिटकरी से फाड़ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत जल्दी फट भी जाता है, तो इसलिए मैं फिटकरी से फाड़ती हूँ। अगर आपको सुविधा हो विनेगर से फाड़ने में, दही से फाड़ने में, तो आप उस चीज़ का प्रयोग करिएगा और नींबू का प्रयोग करिएगा। फिटकरी डाल के और मैंने ना धीमी आंच रखी हुई है और कलछुल की मदद से मैं इसको चला रही हूँ। अभी ये ना फट नहीं रहा है, ऊपर आप देख सकते हो हल्का हल्का फट गया है और जो दूध है ना वैसे ही दिख रहा है। तो हम इसमें क्या करेंगे ना कि आँच को थोड़ा सा बढ़ा देंगे। आँच को जैसे ही हम बढ़ाएंगे ना थोड़ी ही देर में ना इसका पानी ग्रीन हो जाएगा। बस हमें थोड़ा सा वेट करना होगा। अगर आपके साथ भी ऐसा होता होगा तो ना आपको भी सेम प्रोसेस करना है। यहाँ पे एकदम अच्छे से सारी दूध जो है ना एकदम छेना अलग हो गया और इसका पानी अलग हो गया। जब पानी ग्रीन दिखने लगे ना, मतलब ये सिंबल है कि आपका पनीर अच्छे से फट चुका है। जब तक ये वाइट दिखे मतलब ये अभी अच्छे से फटा नहीं है, तो आपको इन बातों का ध्यान रखना है। यहाँ पे पानी एकदम ग्रीन हो गया है, तो बस हमारा पनीर बन के तैयार है। तो बस आगे का प्रोसेस है हमें इसे सेट करने का, तो बहुत ईजी तरीका बताऊंगी। अब मैंने गैस को कर दिया है, आप एक बड़े से बाउल पे मैंने कपड़ा लगा दिया है और इस पर ना मैंने सारा पनीर को छान लिया है। इसके पानी को हमें फेंकना नहीं होता है, ये पानी बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है। इसे हम आटा गूँथ सकते हैं, सब्जी में प्रयोग कर सकते हैं या सूप में प्रयोग कर सकते हैं। और अगर आप कहोगे तो मैं इसका आटा गूँथ के या सब्जी में प्रयोग करके ज़रूर दिखाऊंगी, लेकिन आपके कहने पे। और जैसे मैंने बताया था ना कि ये पकड़ लेता है तले में, तो पानी जैसे हमने डाला था ना थोड़ा सा कम मात्रा में पकड़ा था, नहीं तो पता चले जल जाता। यहाँ पे अच्छे से पनीर को निचोड़ लेंगे और इस पानी को अच्छे से अलग रख लेंगे। तो इस पानी को मैंने अच्छे से अलग रख दिया। जैसा कि मैंने आपको बताया सब्जी बनाने में, आटा गूँथने में इसका हम प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पे जो मैंने बर्तन खाली कर लिया, इस पनीर को ना मैंने सबसे पहले मेजर किया, तो ये मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया। आप सबने बोला था कि 250 ग्राम पनीर निकलता है। यहाँ पे मैंने बाउल को पहले मेजर किया, उसको जीरो किया, उसके बाद मैंने ना पनीर इसमें डाला तो पता नहीं क्यों दो सौ इक्यावन ग्राम निकला। या तो पानी की वजह से हुआ होगा या जो भी प्रोसेस हो। और जैसे ही मैंने ना बाद में आप लोग देखिएगा, यहाँ पे ना पानी मैंने पानी डाला है पनीर का सारा फिटकरी का फ्लेवर निकालने के लिए, अच्छे से पानी से धो लिया है। थोड़ा सा ज़्यादा गर्म है तो आप हाथों को बचा सकते हो, अपने मतलब स्पेचुले का प्रयोग कर सकते हो। यहाँ पे अपना वाइट वाइट पानी निकलेगा तो इस पानी को आप फेंक सकते हो। यहाँ पे मैंने अच्छे से पानी को निचोड़ा है।
अच्छे से निचोड़ने के बाद इसके सारे पानी को हम निकाल देंगे और उसके बाद इसके ऊपर वेट रख के और इसको सेट होने के लिए हमें छोड़ देना है। तो देखा आप सबने कि पनीर बनाना बहुत ईजी है और आप भी अपने घर पे ना दुकान से ख़रीद के लाने की आवश्यकता नहीं है, आप घर पे बहुत ज़्यादा आराम से बना सकते हो। जैसे मैंने बहुत ही कम समय, मुश्किल से मुझे आधा घंटा से भी कम समय लगा होगा, बस सेट होने में जो टाइम लगा वो लगा। इसके ऊपर मैंने भारी सा वेट रख दिया था और उसके बाद हमारा बहुत ही सुंदर सा मोटा सा पनीर बन के तैयार हो गया है। तो अभी आप देख सकते हो कितना सुंदर दिख रहा है ये, और घर का बनाया हुआ पनीर है तो खुशी तो होगी ही। और यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में दिखाया दो सौ इक्यावन ग्राम था, वो मुझे पक्का यकीन हो गया कि पानी की मात्रा की वजह से हुआ। अभी जब सेट होने के बाद मैंने इसको मेजर किया तो एक सौ चौरासी ग्राम पनीर निकला। और जब से मैंने ना ये ऐसे मेजर करना स्टार्ट किया, इतनी ही मात्रा में ऑलमोस्ट दो एक सौ इक्यावन ग्राम इतनी ही मात्रा के आसपास पनीर निकलता है। देख सकते हो आप कितना सॉफ्ट था ये, बहुत ईजिली कट गया। तो इस तरीके से आप भी अपने घर पे पनीर बनाइएगा और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और शेयर भी कीजिएगा अपनी फैमिली में, फ्रेंड में, व्हाट्सएप ग्रुप के साथ। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।